हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल सॉनी स्टोरी पर स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करते हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर से प्रेस कर लेजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो शुरू करते हैं आज की कहाने बहु कहां मर गई? अंदर से आवाज आई जिन्दा हूँ माजी तो फिर मेरे चाई क्यों अभी तक नहीं आई? कब से पूजा करके बैठी हूँ? ला रही हूँ माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर मुझे मारोगी क्या? बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूँ सास ने कहा रहने दे बना दिया है तो खा लेती हूँ सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने बहु माजी मुझे कप्रे धोने हैं मैं जाती हूँ बहु दर्वाजे के पास छिपकर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खतम कर दी बहु मुस्कुराई और काम पर लग गई दोपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवास लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिलाई भूखे मारोगी क्या बहु आई सामने खिज़ी रख दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे नहीं खाना इसे ले जाओ बहु ने कहा आपको डोक्टर ने दिन में खिचडी खाने को कहा है खाना तो पड़े गा ही सास मुह बनाते हुए हाँ तू मेरी मा बन जा बहु फिर मुस्कुराई और चले गई आज इनके घर पूजा थी बहु सुभह चार बजे उठ गई पहले स्नान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साफ की पकवान और भोज बनाया सुभह के दस बज गए अब सास भी उड़ चुकी थी बहु अब पंडित जी के साथ भगवान की वस्त्र तयार कर रही थी आज ओफिस के छुट्टी भी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू हुई सास चिलाती बहु ये नहीं है वो नहीं है बहु दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दोपहर के तीन बज गए थी आरती की तयारी चल रही थी पंडित जी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हाथों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी थाली हाथों से गिर पड़ी शायद भोज बनाते हुए बहु की हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोंचना भूल गई थी सारे लोग तरह तरह की बाते करने लगे कैसी बहु है कुछ नहीं आता एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती ना जाने कैसी बहु उठा लाए एक आर्ती की थाली भी संभाल नहीं सकी उसके पती भी गुसा हो गए पर सास चुप रही कुछ नहीं कहा बस यही बोल के छोड़ दिया कि सीख रही है सब सीख जाएगी धीरे-धीरे अब सब को खाना परोसा जाने लगा बहु दोड़ दोड़ के खाना देती फिर पाने लाती करीब सत्तर अस्ती लोग हो गए थे इधर दोड़ नोकर और बहु अकेली फिर भी वहां सारा काम बहुत इह अच्छे तरीके से करती अब उसकी सास और कुछ आसपडोस की लोग खाने पर बैठे बहु ने खाना परोसना शुरू किया सब को खाना दे दिया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बाद कैसे ये घर संभालेगी आसपडोस वालों को तो जानती ही हो न साहब वो बस बहाना ढूनते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गई ऐसा खाना है ऐसी बहु है ये वो वगर वगर दिन का खाना हो चुका था अब बहु बरतन साफ करने नोक्रों के साथ लग गई रात में जगराता का कारेकरम रखा गया था बहु भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास जोर से चिलाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तो मत का वापस आ जा बहु मुस्कुराई और गाने लगी सब ने उसके गाने की तारिफ की पर सास मूँ फुलाते वे बोली इससे अच्छा तुम में गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चली गई अब राद का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के ओफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे उसका पती चिलाता थोड़ा बरफ लाओ तो सास चिलाती यहां दाल नहीं है फिर चिलाता कोल ड्रिंक नहीं है पापड ले आओ आखरी में उसके पती की शराब गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर और बोतल तूट गई पती गुस्सी में दो जापड़ अपनी पत्नी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देखकर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार मूट खराब कर दिया यहां नहीं बुलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अनपड गवार बीवी ला रखी है तुने उसे तो महमानों की इज़्जत और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेस्ती कर दी अब आस पड़ोस की ओरतों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम्हारी बहुने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करा दो छुटकारा पाओ इस गमार से सास उठी और अपने बेटे की पांस जाकर उसे थपड मारा और कहा अरे नालायक तुमने मेरी बहु को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी टांग तोड़ दूँगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने घुर्टे भी कहा चुप बिल्कुल चुप यहाँ दारुपी ने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पार्टी करनी है कैसे संसकार दिये हैं तुम्हारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधर आओ चपल से मारूंगी अगर मेरी बहु को किसी ने एक शब्द भी कहा दो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसलिए मारा कि तेरी शराब की बोतल तूट गई पापी वो बच्ची सुभे चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुभे से नाश्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सब की बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के काम में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते से मारूंगे तिरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस्त चुपके से खिसक लिए अब सास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकड़ कर बाहर लाई सब के सामने कहने लगी किसने कहा था अपने बहु को घर से निकाल के दूसरे बहु ले आना जरा सामने आओ कोई सामने नहीं आया फिर सास ने कहा तुम जानते भी क्या हो इस लड़की के बारे में ये मेरी मा भी है बेटी भी मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डारती है और बेटी इसलिए कभी कभी मेरी दिल की भावनाएं समझ जाती है मेरी दिन रात सेवा करती है मेरी हजार ताने सुनती है पर एक शवद भी गलत नहीं कहती ना सामने ना पेट पिछे और तुम कहते हो दूसरी बहु ले आओ याद है ना चुटकी की दादी अपनी बहु की करतूत सास ने गुस्से से पडोस की महिला को कहा अभी पिछले हफते ही तुम्हें मिया बेवी भूखे छोड़ गूमने चले गए थे मेरी इसी बहु ने साथ दिनों तक तुम्हारे घर पर खाना पानी यहां तक की तुम्हारे पैर दबाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो जाहिल तो तुम सब हो जो कोईले और हीरे में फर्क नहीं जानते आएंदा मेरी बहु के बारे में किसी ने एक लफ़ज भी बोला तो मुझसे बुड़ा कोई नहीं होगा क्योंकि यह मेरी बहु नहीं मेरी बेटी है बहु सिस्कियां लेते हुए फिर कमरे में चली गई सास ने एक प्लेट उठाई और बोजन परोसा और बहु की कमरे में खुद ले गई सास को बोजन लाते देखा तो बहु ने कहा अरे माजी आप ये क्या कर रही हो, मैं खुद ले आते, सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा, डर्मत इसमें जहर नहीं है, मार नहीं डालूंगे तुझे, तुझे नई सास चाहिए होगी, पर मुझे अभी भी तू ही मेरे घर की बहु चाहिए, बहु ने अपनी सास को रो होते हुए गले से लगा लिया, सास भी रो दी, पहली बार और कहा, चल खाना खाले, फिर मजाब करते हुए कहा, फिर मेरे पैर दबाने चले आना, और ये खयाल मन में मतलाना, कि सास पैर बोलती है, तीजी दिन मैं इसका गला दबा दूँगी, क्योंकि कभी मैं भी यही सो पसंद आई होगी, अगर सच में पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक करके जरूर जाएगा, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत भूलिएगा, धन्यवाद